15 साल बेमिसाल का बैनर लगाया गया है, जिसमें लगातार नीतीश सरकार की नीतियों की तारीफ की जा रही है कि आखिरकार उन्होंने 15 साल में कितना काम किया है। बड़े बड़े बैनर लगाए गए हैं।
देखिए, 15 वर्षों में जो बिहार में विकास हुआ है, आप सभी लोग वाकिफ़ हैं कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को जो सत्ता मिली और किस परिस्थिति में सत्ता मिली, और कुछ नहीं था बिहार में, न कानून का राज था, न कोई आधारभूत संरचना था, लेकिन फिर भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो विरासत में बिहार मिला, मेहनत से, अपने त्याग तपस्या से मेहनत करके कम संसाधन में नई ऊंचाई को बिहार को ले जाने का काम किया। हर क्षेत्र में काम हुआ है। सात निश्चय का आप ले लीजिए, हर गली नली में काम हुआ है, नाली का निर्माण, हर गली का निर्माण, हर नल के द्वारा जल का दिया जा रहा है, युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है। बहुत तरह का स्कीम चलाई गई है जो बिहार के लोगों के लिए, बिहार के हित के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने काम किए हैं। वहीं महिलाओं के लिए भी कई स्कीम चलाए गए हैं, चाहे पंचायती राज या नगर निकाय में महिलाओं को 50% आरक्षण देने की बात हो, या फिर सरकारी नौकरियों में हर प्रकार की नौकरियों में 35% आरक्षण देने की बात हो, महिला बटालियन का निर्माण करने, गठन करने की बात हो, तो हर क्षेत्र में माननीय मुख्यमंत्री जी ने बेमिसाल काम किए हैं, जिसका जीता जागता उदाहरण है कि आज इतना पटना को ले लीजिए, इतना फ्लाईओवर बने हैं, इतना सड़कें बनी हैं, इतने राजधानी चमक रहा है, जो कभी 10 वर्ष पहले, 15 वर्ष पहले पटना आए थे, अब आ रहे हैं। तो इतना बदलाव हुआ है। राजधानी से लेके आप हर एक ज़िले में चले जाइए, सड़क के क्षेत्र में, पुल पुलिया के क्षेत्र में काफ़ी काम हुआ है। हर माननीय मुख्यमंत्री जी का सपना है कि हर ज़िले से, जिला मुख्यालय से या ज़िले के सुदूरवर्ती गांव से पटना यदि आए तो 5 घंटा लगे, ये उनका सपना है। उस सपना को साकार करने में माननीय मुख्यमंत्री जी लगे हुए हैं, हम सब लोग लगे हुए हैं। तो हर बिजली के क्षेत्र में ले लीजिए, हर घर बिजली, अब हर खेत में बिजली जा रही है, पहुंच रही है, ताकि किसानों को पटवन करने में कम लागत में दिक्कत नहीं हो, सुविधा हो। पहले 15 वर्ष पहले बिजली के क्षेत्र में इतना ऐसा था कि कब बिजली आती थी, कब चली जाती थी, ये पता नहीं चलता था। अब बिजली जाती ही नहीं है, ये बदलाव है। तो हर क्षेत्र में काम हुआ है, चाहे शिक्षा का हो, या कृषि का क्षेत्र हो, युवाओं के लिए काम हो। अब स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दिया जा रहा है ताकि किसी भी संस्था में, किसी भी इंस्टीट्यूट में अपना एडमिशन युवा ले सकता है, जो गरीब परिवार के जो उनका अभिभावक है उनका बाल बच्चा नहीं पढ़ सकता था, तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के माध्यम से 4 लाख उनको दिया जा रहा है। सरकार उनकी गारंटी ले रही है। यदि कोई किसी युवा को नौकरी नहीं होगी तो वो सरकार उसकी भरपाई करेगी। तो ये सारा काम हो रहा है। हमारे विभाग से जो खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग है, 12 करोड़ की आबादी है और 8 करोड़ 71 लाख बेनिफिशरी है, जिसको कि सीधे तौर पर 5 केजी अनाज खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत दिया जा रहा है। तो ये काफ़ी बदलाव हुआ है। अभी धान अधिप्राप्ति हो रही है। हम लोग का लक्ष्य है कि 45 लाख मीट्रिक टन धान खरीद की जाएगी, इसमें चल रहा है 3 फेज।
बहुत बहुत सारे काम हुए हैं मैम, लेकिन लगातार विपक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि 15 साल बेमिसाल पूरे बिहार को कर दिया बीमार।
15 वर्ष पहले उन लोगों का जो 15 साल का शासन था और हम लोगों का एनडीए सरकार का जो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व वाली एनडीए की सरकार 15 वर्षों से चल रही है, आप तुलना कर लीजिए ना, धरती आसमान का अंतर दिखाई देगा। सिर्फ बोलने से नहीं होता है, जुबान चलाने से नहीं होता है। विकास जो है महसूस करने की चीज़ है। जब अच्छी सड़कों पर लोग कम समय में एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं तब विकास लोगों को महसूस होता है। जब IGMS हो, एम्स हो, PMCH हो, जब लोग दिखाने जाते हैं, जब उनका संपूर्ण इलाज होता है तब दिखाई देता है, महसूस होता है कि विकास क्या चीज़ है। तो हर क्षेत्र में विकास का काम हुआ है, इतना परिवर्तन हुआ है। तब विरोधी को नहीं दिख रहा है तो इसके लिए तो हम लोग क्या कर सकते हैं। विरोधी तो बोलेंगे ही। यदि सोने की सड़क बना दी जाएगी तो फिर भी कहेंगे कि उसमें भी मिलावट है, कुछ जो है कमी रह गई है, ये तो बोलेंगे ही। लेकिन बिहार की जनता महसूस कर रही है कि 15 वर्षों में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व वाली एनडीए की सरकार में हर क्षेत्र में विकास हुआ है। कोई भी क्षेत्र अछूता नहीं है कि जहां विकास नहीं हुआ। हर एक एक क्षेत्र में विकास का काम हुआ। यदि हम लोग गिनती गिनाएंगे स्कीम की या हर क्षेत्र के विकास की, तो लगता है कि दिन भर में भी खत्म नहीं होगा। ये है माननीय मुख्यमंत्री जी का दिखाई देता है, आईना की तरह दिखाई देता है, आप देख सकते हैं। और उन लोगों का क्या, 15 वर्षों में तो उन लोगों ने अपने परिवार का उन्नति किया, परिवार को आगे बढ़ाया, लेकिन बिहार के लिए तो कभी नहीं सोचे। सिर्फ जाति धर्म मजहब में लोगों को उलझा कर 15 वर्ष पहले रख दिए। लेकिन अब इस शासन में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व वाली सरकार में हर तबके का, हर धर्म के मानने वाले लोगों का विकास हो रहा है, सबका समावेशी विकास हो रहा है।